सब्सक्राइब कर दिया है चैनल उनका शुक्रिया और जिन उनने नहीं किया है प्लीज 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 सब्सक्राइब करें यहां पे है आपका रेस्टोरेंट पाइट्स एंड प्लेट्स तो यहां पहुँच चुके हैं अब अंदर जाके ओडर देना है और बाकी देखते हैं इन्दा मेन्यू क्या है मैं आज आया हूँ अपने कजिन के साथ जो यहीं सीतापूर में रहते हैं पढ़ रहे हैं और इनके साथ आया हूँ यह मुझे ले के आया है सजेस्ट किया कि यहां चलते हैं और इनकी कुजीन ट्राइ करते हैं तो यह चन्ता को हाइब बोलना चाहते हैं अब हम चलते हैं अंदर और मज़ा लेते हैं की कुजीन का देखते हैं क्या मिलता है डिनर-णे एंबियंज इनका काफी अच्छा है और टाइम स्पेंड करने के लिए अच्छा है यहाँ पे महौल आज रश अतना नहीं है में भी हो सकता है कि हम थोड़ा लेट आएं इसलिए भी तो देख सकते हैं आप छोटा सा इन्होंने एक यहाँ पर पॉंड भी दे रखा है और यह एक छोटा सा हड बनाया है इन्होंने इसमें भी अरेजमेंट से बैठने का और यह अंदर इनका एक हॉल तो अच्छा डेकॉरेट कर रखा है इन्होंने लोकेशन भी इनकी अच्छी है सामने हाइवे यह है अंदर का व्यू तो गाइज इन्होंने कर दिया है ओर्डर हॉट एन सूप कैसा है टेस्ट बहुत मुली है अब करते हैं कुछ ओडर और यह देखिए हम लोग का डिनर आ चुका है और क्या लाचवाब लग रहा है आप टेक्श्चर देखिए इसका यह है बटर चिकन और यह देखिए खूप सारा मखन यह है बटर रोटी यह है प्लेन रोटी तो हमने दोनों ओरडर करी है बस अब चल्दी से खाने का मन कर रहा है क्योंकि भूग बहुत लगी है और अलेडी यह देखिए इन्होंने फिनिश कर लिया है यह रुक नहीं रहे है यह कह रहा है मैं आपके लिए रुकूंगा नहीं मैं पूरा खा जाओंगा क्यों कह रहा अब बागी टेस्ट करके देखते हैं मुझे तो अवसम लगा इसमें बटर के साथ साथ थोड़ा सा स्पाइसी है और अच्छा गार्निश भी इन्होंने किया है तो ओवरॉल बढ़ियां ऑप्शेन है आप ट्राई कर सकते हैं टेक्शर भी थोड़ा अलग है एक लाइक रे इनका भी फीडबैक सही है तो गाइज डिनर हो गया है फिनिश अब है चलने की बारी और ओवरॉल एक्सपिरियेंस अच्छा रहा सर्विस भी अच्छी थी खाना भी अच्छा था और बटर चिकन का टेस्ट वागी अच्छा लगा जो रेगुलर खाते रहते हैं उसे उन्हें अच्छा सेजेशन दिया तो हम लोने काफी है जोई किया और मजा आया आप निकलते हैं चलते हैं घर के तरफ आई होप आप लोगों को ये छोटा सा व्लॉग अच्छा लगा होगा इधर हाइवे है नेशनल हाइवे और इस तरफ लखनव है और इधर अपोजिट डियरेक्शन में सीतापुर और काफी अच्छा लग रहा है इन्होंने जो होल्डिंग लगाई है और पेड़ पे ये लाइट देखिए जबदस और ये है इनका व्यू आप देख सकते हैं लोकेशन अच्छी है आने के लिए हैंग आउट करने के लिए फैमिली इस कि मज़ा बहुत आ रहा है गाईज आफ्टर टिनर अब थोड़ा सा लॉंग ड्राइव हो जाए लॉंग क्या हाँ थोड़ा सा तो मज़ा ही आएगा और ये देखी आगे बैठे है इनका चेहरा देखने रहा है लेकिन ये मुबाइट मुबाइल में लगे हुए थे मुबाइल उन्होंने बंद कर दिया जैसी मैंने इन प्वाइंट किया कैमरा इनके दुरुफ कि विव काफी अच्छा लग रहा है यहां से फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं घर और डिनर काफी अच्छा लगा आउटिंग भी अच्छी लगी और आई होब आप लोगों को यह चोटा सा व्लॉग अच्छा लगा होगा तो प्लीज प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए मोड व्लॉगर को और जादा से जा रही है और मिलते हैं मेरे नेक्स्ट व्लॉग में तिल दिन आप लोग अपना ख्याल रखिए टाटा बाई बाई